नमस्कार मैं हूँ मुसकान अजमानी और आप देख रहे हैं प्राइम टीवी कन्यट सुपरस्टार यश के फिल्म के जी अफ टू सिनिमा घरों में रिलीज हो चुकी है जिसकी रफ्तार बेहच चौक आने वाली है लोग इस फिल्म को काफी पसंद कर रहे हैं बॉलिवुड के जाने माने चहरे जैसे संजय दत और रवीना टंडन की वज़े से फिल्म के हिंदी डब को भी लोगों का भरपूर प्यार मिल रहा है देखिये हमारी ये खास रिपॉर्ट साउट सुपस्टा यश की फिल्म केजी एफ का दूसरा चाप्टर आ चुका है और फिल्म रिलीज के बाद से ही लोगों के बीच थमाल मचा रही है निर्देशक प्रशान नील की फिल्म केजी एफ चाप्टर टू की आंधी के आगे RRR का टूफान भी अब धुनला पड़ता नजर आ रहा है SS राजर मॉली की RRR ने कुछ दिनों पहले ही 1000 करोर रुपे की कमाई पूरी कर ली है लेकिन अब KGF फिल्म ने रिलीज के चौथे दिन ही दुनिया भर में 500 करोर से ज्यादा की कमाई कर ली है जिसके साथ ही इस फिल्म ने पहले हफ़ते में सबसे ज्यादा कमाई करने का नया रिकॉर्ड अपने नाम किया है अगर ऐसे ही ये मूवी बॉक्स ओफिस में धमाल मचाती रही तो जल्द ही ये फिल्म आरारार की कमाई के चौकाने वाले आक्रों को भी धूल चटाती नज़र आएगी जहां एक और भारत में फिल्म केजीएफ चैप्टर टू ने तहलका मचाया हुआ है वही दूसरी और आम दर्शक से लेकर सिलेब्रिटीज तब इस फिल्म के लीड आप्टर यश और डिरेक्टर प्रशान्त नील की जम कर तारीफ कर रहे हैं दर्शक इस फिल्म में अप्टर यश के हाव भाव, लुक्स और एटिटीट की तुलना महानायक अमिताब बच्चन से कर रहे हैं बॉलिवड आक्टरिस कंगना रनौट ने यश को सिनिमा जगत का नया एंग्री यंग मैन बताया है कंगना ने अपने इंस्टाग्राम पर स्टोरी शेयर करते हुए कहा है कि हिंदुस्तानी सिनिमा की दुनिया में कई साल से जो एक खाली पन था उसे यश ने पूरा किया है आपको बता दे कि इस फिल्म में अभिनेता यश के साथ साथ रवीना टंडन, संजे दत, प्रकाश राज और श्री निधी शेटी जैसे कलाकार भी शामिल है यश की KGF फ्रेंचाइजी बॉक्स ओफिस पर सबसे सफल फिल्म साबित हो रही है यह फिल्म अभिनेता यश की अब तक की सबसे शांदार फिल्म है फिल्म के जीएफ चैपटर 2 को देखने के बाद अब लोग के जीएफ के 13 सीकूल का बेसबरी से इंतजार कर रहे हैं फिल्म के अगले चैपटर के सूत्र को फिल्म के क्लाइमाक्स में दिखाया गया है फिल्म के जीएफ चैप्टर टू एक विशाल कैनवास के लिए सोची गई कहानी है तो के जीएफ टू ने रिलीज होते ही बॉक्स ओफिस पर धमार मचा दिया है फिलाल हमारी खास रिपोर्ट में आज के लिए इतना ही देश रपदेश की बड़ी खबरों के लिए आप देखते रहेए प्राइम टीवी